जब एक डेमोक्रेटिक देश का प्रधानमंत्री अपने आप को देश का मालिक मानने लगे तो उसका अंजाम होता है democracy का दम घुटना, हमारे fundamental rights का वायलेशन होना, judiciary के साथ खिलवाड़ होना, सिर्फ judiciary नहीं सभी democratic institutions के साथ इंटरफेरेंस होना, जर्नलिज्म का बीएनडी बनना, प्रोटेस्टर्स या ऑपोजिशन लीडर्स का डिटेंशन होना और पार्लियामेंट में रूलिंग पार्टी की मनमानी चलना। ये जो किस्सा कुर्सी का है ना, ये बहुत ही मजेदार चीज है। और आज इसमें एक बात तो साफ हो चुकी है कि एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट कंट्री के constitution में छोटे मोटे झोल करके, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर लाके, मीडिया को मैनेज करके, judiciary को दबा के एक वर्चुअल डिक्टेटरशिप बना सकती है और इसमें ज्यादा वक्त नहीं लगता है। जब देश में इमरजेंसी जैसी हालत हो ना, तो बेचारा सिटीजन, उसके तो राइट्स छिन जाना आम सी बात है। लेकिन लेकिन जब Supreme Court, constitution का रखवाला माने जाने वाला इंस्टीट्यूशन, जब वो लोगों के साथ नहीं खड़ा होता है, तब वो ब्रूटस का जूलियस सीजर को दिया हुआ तोहफा याद आता है। अरे मेरे कहने का मतलब है, तब अर्नब का जर्नलिज्म को दिया धोखा भी छोटा लगता है। Supreme Court में गवर्नमेंट इंटरफेरेंस का सिलसिला काफी पहले से शुरू हो चुका है। आज DeshBhakt में हम आपको Supreme Court की यह दुखद कहानी से related facts, related cases, articles के बारे में बताएँगे। यह पूरी कहानी सुनकर आपको भी यकीन हो जाएगा कि जब democracy की वाट लगी हुई होती है, नेशनल सिक्योरिटी के नाम पर हमारा मामू बनाया जा रहा होता है और हमारे ह्यूमन राइट्स के अच्छे दिन खत्म हो चुके होते हैं, तब Supreme Court पर भी ज्यादा उम्मीद टिकाना समझदारी नहीं है। क्यों और कैसे, अरे बताता हूँ, लेकिन उसके लिए घंटी दबाओ पहले। हम्म
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
1966 में Indira Gandhi पहली बार प्रधानमंत्री के कुर्सी पर बैठी और वहाँ से शुरू हुआ यह किस्सा कुर्सी का, जिसने देशवासियों को क्या, Supreme Court की भी इंडिपेंडेंस को कहीं का नहीं छोड़ा। खुद former finance minister Arun Jaitley ने इमरजेंसी को याद करते हुए कहा,
Amongst various institutions, unquestionably the Supreme Court was the most disappointing one.
और ये democratic institutions में इंटरफेरेंस इमरजेंसी के दौरान उन ऊंचाइयों तक पहुँचा जहाँ तक आज तक शायद हमारा जीडीपी भी नहीं पहुँच पाया है। लेकिन गवर्नमेंट और Supreme Court के बीच में इंडिपेंडेंस की ये जो लड़ाई है, इमरजेंसी से काफी पहले शुरू हो चुकी थी। थोड़ा रिवाइंड करते हैं और पहुँचते हैं 1973 पे। देखिए, 1978 तक हमारे संविधान का एक फंडामेंटल राइट हुआ करता था, उसको कहते थे राइट टू प्रॉपर्टी। 1973 में इसी राइट के चलते इंडियन democracy का शायद सबसे इंपॉर्टेंट जजमेंट सामने आया। जी हाँ, राम मंदिर से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट जजमेंट। दरअसल Indira Gandhi गवर्नमेंट के लाए गए रिफॉर्म्स के चलते कई लोगों की जमीन जायदाद उनसे छिनने लगी और केरला के केसवानंदा ने इस इशू को कोर्ट में चैलेंज किया और जब यह केस Supreme Court तक पहुँचा तो इसमें तेरह जजेस की एक बेंच बैठी, लंबी चौड़ी डिबेट हुई।
फाइनली सेवन सिक्स की मामूली मार्जिन से एक ऐतिहासिक जजमेंट सामने आया जिसमें साफ-साफ कहा गया कि सरकार constitution में अमेंडमेंट तो कर सकती है, लेकिन ऐसा कोई भी अमेंडमेंट या कानून constitution का बेसिक स्ट्रक्चर वायलेट नहीं कर सकता है। लेकिन इस पूरे जजमेंट का सबसे बड़ा कैच यह था कि इसमें constitution का बेसिक स्ट्रक्चर क्या है इसको डिफाइन नहीं किया गया, क्योंकि हर तेरह में से तेरह जजेस के अपने अलग-अलग इंटरप्रिटेशन और राय थी कि स्ट्रक्चर बेसिक क्या होता है। नतीजा यह हुआ कि Supreme Court को constitution का गार्जियन बना दिया गया और जजेस को यह बात की जिम्मेदारी दी गई कि संविधान का जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो वो मेंटेन करेंगे, उसके रखवाली और चौकीदारी वो करेंगे। तो इस पे सरकार का क्या रिएक्शन रहा? अरे कमाल करते हैं, सरकार का तो फेवरेट टाइम पास होता है constitution में थोड़ा बहुत चेंज करना, अमेंडमेंट अमेंडमेंट खेलना। ऐसे में गेम के सारे रूल्स ही चेंज कर दिए Supreme Court ने। आ? आसान भाषा में कहें तो सरकार का इस डिसीजन से वो उतना ही खुश थी जितना <clears throat> Gabbar Kalia से। लेकिन Indira Gandhi भी तो हार नहीं मानने वाली थी। उन्होंने सोचा अगर constitution का कस्टोडियन Supreme Court है तो हम Supreme Court के कस्टोडियन बन जाते हैं। नतीजा यह हुआ कि फैसले के बाद Indira Gandhi ने सरकार के पक्ष में फैसला देने वाले जज ए एन रे को तीन डिसेंटिंग सीनियर जजेस को नजरअंदाज करते हुए चीफ जस्टिस बना डाला। देखिए, सरकार के राष्ट्रवादी एजेंडा के सामने सिर्फ Supreme Court ही तो थी जो सरकार से दो चार सवाल कर सकती थी, और Indira Gandhi सरकार ने उसी Supreme Court के चीफ जस्टिस के कुर्सी पर तीन दिग्गज जजेस को सुपरसीड करते हुए ए एन रे को विराजमान कर दिया। इसको कहते हैं मास्टर स्ट्रोक। 1971 में रायबरेली से Indira Gandhi के अगेंस्ट इलेक्शन हारने वाले नेता राज नारायण ने Indira Gandhi पर रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट के तहत केस दर्ज कर दिया कि Indira Gandhi ने पीएम ऑफिस में काम करने वाले ऑफिसर यशपाल कपूर को अपने इलेक्शन में मदद करने के लिए कहा था। अब यह कानूनी टेक्निकली एक जुर्म है, not allowed है। इस केस में ऐसा पहली बार हुआ जब High Court ने खुद प्रधानमंत्री को अपने केस में मौजूद होने के लिए बुलाया हो, वरना प्रधानमंत्री पर सवाल करने वाले लोगों को एंटी नेशनल बोला जाता है, उनको पाकिस्तान भेज दिया जाता है। खैर, 12 जून 1975 को जस्टिस सिन्हा ने प्रधानमंत्री को दोषी ठहराते हुए उनका इलेक्शन रद्द कर दिया और Indira Gandhi को अगले छह सालों तक इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने से डीबार कर दिया। लगता है जस्टिस सिन्हा को ना तो अपनी नौकरी से प्यार था और ना मॉर्निंग वॉक से। लेकिन इसके बाद यह डिसीजन Supreme Court तक पहुंचा, जहां वेकेशन जज कृष्णा अय्यर ने लॉ के अकॉर्डिंग Indira Gandhi पर पार्शियल स्टे लगा दिया कि Indira Gandhi प्रधानमंत्री तो रह सकती हैं, लेकिन पार्लियामेंट के किसी भी डिसीजन पर वोट नहीं दे सकती हैं और ना ही कोई सैलरी ले सकती हैं। बस तब क्या था, 25 जून की उसी रात को Indira Gandhi ने प्रेसिडेंट के थ्रू नेशनल सिक्योरिटी का खतरा होने का हवाला दिया। मसलन ये कि कुछ प्रोटेस्टर्स, कुछ पॉलिटिकल ऑपोजिशन, टुकड़े टुकड़े गैंग एलिमेंट्स की वजह से देश को खतरा था, इसीलिए इमरजेंसी लगाना जरूरी था। प्रेसिडेंट फखरुद्दीन अली अहमद ने constitution के आर्टिकल 352(1 का इस्तेमाल करते हुए इमरजेंसी लागू कर दी। अगले दिन ठीक 8 बजे, मेरा मतलब है सुबह के ठीक 8 बजे Indira Gandhi ने ऑल इंडिया रेडियो पर अपनी मन की बात लोगों के सामने रखी और उन्हें स्टेट ऑफ इमरजेंसी डिक्लेयर होने की सूचना दी।
भाइयों और बहनों, राष्ट्रपति जी ने आपातकाल की घोषणा की है। इससे आतंकित होने का कोई कारण नहीं है।
इसके बाद क्या था, सरकार ने अपने पावर्स का, Supreme Court की शांति का, ऑपोजिशन का ना होने का फायदा उठाकर पार्लियामेंट में अमेंडमेंट 39 और अमेंडमेंट 42 पास करवा दिया, जिसके चलते प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट पर कोई भी कोर्ट सवाल नहीं उठा सकता था और उनका इलेक्शन रद्द भी नहीं कर सकता था। लोगों ने भी सोचा यह बात सही है, अरे जब एक बार देश की जनता ने एक नेता को प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठा दिया है तो वो कुछ गलत थोड़ी ना कर सकते हैं, हैं? अरे ऐसा नेता अगर गलत करेंगे तो उनका वोट भी तो गलत होगा ना, तो ठीक ही किया होगा। नवंबर 7 1975 को Supreme Court ने इलाहाबाद High Court के जजमेंट को भी खारिज कर दिया, क्योंकि तब तक Indira Gandhi ने रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट लाकर कानून ही चेंज कर दिया था। अब उन पर कोई सवाल थोड़ी ना कर सकता है। इसको बेटा कहते हैं मास्टर स्ट्रोक। इमरजेंसी लागू होने के बाद कई लोगों ने इसका स्वागत किया, यह कह के कि यह देश के लिए अच्छा है, इससे देश आगे बढ़ेगा, गरीबों के अच्छे दिन आएँगे और अमीरों को तो परेशानी पहले से ही हो रही है। रातों ही रात देश की कानून व्यवस्था बिल्कुल बदल गई और लोगों को दिक्कत हुई, इसमें कोई बात नहीं है, लेकिन प्रधानमंत्री Indira Gandhi ने भी इमोशनल होकर लोगों से कहा कि कुछ दिनों की परेशानी है, मुझे थोड़ा वक्त दीजिए, सब ठीक हो जाएगा। लोगों ने भी यह बात मान ली और जो नहीं माने <laughs> उन urban Naxal anti national type लोगों ने जिन्होंने प्रोटेस्ट किया, उनको सवाल उठाने के लिए देश को खतरा बताया गया उनका और उनको डिटेन कर लिया गया। इनफैक्ट कुछ लोग तो यह भी कहते हैं कि इमरजेंसी का डिसीजन सोच समझ के लिया गया था, क्योंकि डिटेंशन के लिए जो ऑपोजिशन लीडर्स की लिस्ट थी वो पहले से ही तैयार थी। आसान भाषा में कहें तो ब्लैक लिस्ट। इसीलिए इमरजेंसी डिक्लेयर होने के तुरंत ही बाद एक एक करके सभी ऑपोजिशन लीडर्स का डिटेंशन शुरू हो गया, जिसमें शामिल थे Indira Gandhi के खिलाफ नेशनल आंदोलन शुरू करने वाले महा leader JP Narayan, student leader Arun Jaitley और लेफ्ट विंग के भी कई बड़े लीडर्स। इन डिटेनीज को पुलिस और सरकार की तरफ से कोई राइट्स नहीं दी गई। यहां तक कि बॉम्बे में एक प्रिजनर मृणाल गोरे को एक आइसोलेटेड अंधेरे कमरे में रखा गया, क्योंकि और कोई जेलों में जगह ही नहीं थी।
ऐसे समय में जब Supreme Court की तरफ से कोई सवाल नहीं खड़ा किया गया, तब High Courts ने हमारी fundamental rights को प्रोटेक्ट करने की जिम्मेदारी उठाई। खासकर कि बॉम्बे High Court के जस्टिस कांतावाला और जस्टिस तुलजापुरकर संविधान के असली चौकीदार बनकर सामने आए। कई केसेस में जजेस को ट्रांसफर करने की भी धमकी दी गई। एक केस में जस्टिस मुखी को अचानक कैलकाटा High Court ट्रांसफर कर दिया गया और उन्हें यह बात सुनकर, यह इंफॉर्मेशन देखकर इतना झटका लगा कि सितंबर 1976 को उनका देहांत भी हो गया। सभी High Courts ने यह माना कि देश की राजनीतिक स्थिति जैसी भी हो, देश के नागरिक कभी भी constitution का आर्टिकल 226 का इस्तेमाल करके कोर्ट में अपील कर सकते हैं। लेकिन Supreme Court के चीफ जस्टिस रे ने इन सारी जजमेंट्स को ओवररूल करके कोर्ट के दरवाजे आम नागरिकों के लिए बंद कर दिए। देश भर के High Courts ने हेबस कॉर्पस पिटिशन को एक्सेप्ट किया, जिसका मतलब था कि डिटेनीज अपने केस के दौरान कोर्ट में मौजूद रह सकते हैं। यही नहीं, डिटेनीज को अपना खाना अरेंज करने के लिए, पॉलिटिकल प्रोटेक्शन के लिए भी परमिशन दी गई। अब आप भी बोलोगे हाँ भाई ठीक है, प्रोटेस्ट करना कोई क्राइम थोड़ी ना है, ये तो उनका हक है, होना भी चाहिए। लेकिन Indira Gandhi गवर्नमेंट को प्रोटेस्ट्स, राइट्स और democracy से उतनी ही हमदर्दी थी जितना ट्रंप को आजकल प्रोटेस्टर्स से है। High Courts को और democracy को सबसे बड़ा झटका तब लगा जब ADM Jabalpur versus Shivkant Shukla case में Supreme Court ने democracy बचाने के लिए High Court की तमाम कोशिशों पे पानी फेर दिया। इस केस को फेमसली हेबस कॉर्पस केस भी माना जाता है। Supreme Court के पाँच जजेस की एक बेंच ने, जिसमें चीफ जस्टिस और Indira Gandhi के खास जस्टिस ए एन रे भी शामिल थे, इस पर डिसीजन लेते हुए उन्होंने कहा कि इमरजेंसी के समय आर्टिकल 21 यानी right to life and liberty लागू नहीं होती है। इस जजमेंट में इकलौते dissenter justice H R Khanna ने जब सवाल किया कि अगर ऐसा है तो क्या इमरजेंसी के दौरान किसी नागरिक को राइट टू लाइफ भी डिनाई किया जा सकता है, तब सॉलिसिटर जनरल निरन दे ने कहा कि अगर इमरजेंसी के चलते किसी की इलीगली जान भी ली जाए तो इसमें कोर्ट कुछ नहीं कर सकता। इंडियन democracy के इतिहास में पहली बार शायद ऐसा होगा कि किसी सॉलिसिटर जनरल ने इतनी इनसेंसिटिव बात Supreme Court के जजेस के सामने रखी हो। खैर, वैसे आखिरी बार नहीं था, ऐसे और भी किस्से होते रहे। इस पूरे केस में इकलौते जस्टिस खन्ना के सिवाय किसी ने भी कोई सवाल नहीं किया और आगे चलकर जस्टिस खन्ना को चीफ जस्टिस की कुर्सी से भी हाथ धोना पड़ा, जिसके बाद उन्होंने रिजाइन भी कर दिया। इसके अलावा Supreme Court ने बॉम्बे High Court के डिटेनीज को दिए गए सारे राइट्स और जजमेंट्स भी रिवर्स कर दिए गए। गौर करने वाली बात यह है कि constitution में दिए गए राइट टू लाइफ का मतलब यह नहीं है कि आप सिर्फ जिंदा रह सकते हैं और सांस ले सकते हैं। उसका यह मतलब होता है कि डिग्निटी के साथ, इज्जत के साथ, साफ स्वच्छ हवा लेने के लिए और जरूरत पड़ने पर मेडिकल केयर भी आपको मिल सकता है। ये सब शामिल होते हैं इन राइट्स में। लेकिन कभी-कभी लगता है देश हित के लिए ऐसे छोटे-मोटे राइट्स का छिन जाना कोलैटरल डैमेज माना गया एपेक्स कोर्ट में। इमरजेंसी का यह समय Supreme Court का डार्केस्ट समय माना जाता है, जब न्याय और constitution का कस्टोडियन माने चौकीदार सो रहा था और हमारे democracy की धज्जियाँ उड़ रही थी। आज भारत में कुछ ही ऐसी बातें हैं जिन पर हर कोई अग्री करता है, और उनमें से एक बात है कि इमरजेंसी भारत का सबसे गलत डिसीजन था। Supreme Court को जल्द ही ये गलती का एहसास भी हुआ और आगे चलकर अमेंडमेंट 44 लाया गया, जिसके तहत कोई भी गवर्नमेंट, चाहे इमरजेंसी हो या लॉकडाउन हो, लेकिन भारतीय नागरिकों का right to life and liberty provide करने वाली आर्टिकल 20, आर्टिकल 21 डिनाई नहीं कर सकती है। एटलीस्ट लीगली तो ऐसा ही है। आज कई चीफ जस्टिसेस का मानना है कि एडीएम जबलपुर केस में डिटेनीज को fundamental rights ना देने का डिसीजन Supreme Court की इतिहास में सबसे शर्मनाक डिसीजन है और इसे डस्टबिन में फेंक देना चाहिए। चलो देर आए दुरुस्त आए, लेकिन दोबारा ऐसे डस्टबिन में फेंक देने वाले जजमेंट्स देने में कितना टाइम लगता है, कितना प्रेशर लगता है, यह सोचने वाली बात है। कैसा लगा ये एपिसोड हमारा? काफी रिसर्च करके हमारी DeshBhakt टीम ने ये एपिसोड बनाया है ये समझाने के लिए कि हमें सवाल हर किसी से पूछना चाहिए, क्योंकि कोई भी इंस्टीट्यूशन और democratic institution इनफैलिबल नहीं होती है। एक और बरसी मन रही है इमरजेंसी की, और हम ये याद करने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारी जो डार्केस्ट फेज थी democracy में, उसमें अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस का क्या हाथ था, और उसमें Supreme Court भी ये नहीं कह सकती है कि अच्छे तरीके से काम किया था। इमरजेंसी में उनका भी हाथ आता है, उनका भी डार्केस्ट आवर आता है। आशा यही करते हैं कि ये जो इमरजेंसी हुई थी Indira Gandhi के अंडर, ये फिर से हमारे देश में कभी ना आए। अगर एपिसोड अच्छा लगा तो जरूर कमेंट करिएगा, ना अच्छा लगा हो तब भी कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा, डिस्कस करिएगा बिल्कुल। And of course any critique is more than welcome. लेकिन अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है तो जरूर ज्वाइन करिए DeshBhakt, ज्वाइन बटन नीचे है, या patreon dot com slash deshbhakt पे आप एक मेंबर बन सकते हैं। एक्सक्लूसिव प्रिविलेजेस हैं, हमारा डिस्कॉर्ड सर्वर है, हमारी कम्युनिटी है, हमारे एक्सक्लूसिव पॉडकास्ट्स हैं, उसको भी आप एक्सेस कर सकते हैं by becoming a member. You can also buy our merchandise as well. Thanks for watching. और भी एपिसोड्स आते रहेंगे।